नमस्कार दोस्तों, Lalit Jyotish samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम rahu ketu से संबंधित ऐसी सूक्ष्म जानकारी जानेंगे जो कहीं भी आपको किताब में देखने को नहीं मिलेगी, और ऐसे सरल और एक्सपेरिमेंटेड उपाय आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जो आप करेंगे तो निश्चित तौर पर आपको लाभ मिलेगा अगर आप rahu ketu की समस्या से जूझ रहे हैं। देखिए, जो एक चीज़ विशेष ध्यान में रखने के लायक है वो ये है कि आज के जीवन में मान लीजिए आपको बुखार आ जाता है तो आप पैरासीटामोल लेकर खाते हैं, चाहे वो आप पाँच रुपए की खरीदें, दस रुपए की खरीदें या कितने की भी लें। तो एक चीज़ आप ध्यान कर लीजिए कि कोई भी उपाय करने के लिए थोड़े बहुत पैसे खर्च होते हैं, तो फ्री के उपाय से कलयुग में चमत्कार की कामना करना एक तरीके से बेवकूफ़ी है। तो चलिए राहु की तरफ हम चलते हैं। किसी भी ग्रह के उपाय करने से पहले उसकी मूल प्रकृति को जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। देखिए, अगर हम समुद्र मंथन से थोड़ा हटकर देखें और शास्त्रों के अनुसार देखें तो राहु एक स्त्री नपुंसक ग्रह है। अब मैंने नपुंसक क्यों बोला तो ये जान लेना ज़रूरी है। देखिए, अगर हम मंथन करें तो राहु के पास सिर्फ सर है सोचने के लिए और कुछ नहीं है, उसके पास कोई भी प्राइवेट ऑर्गन नहीं है, इसीलिए इसे नपुंसक ग्रह की संज्ञा दी गई है। अब ये राहु क्या करता है, सिर्फ गंदी सोच देता है आपको। राहु को समाज में हे दृष्टि से देखा जाता है, अच्छी दृष्टि से नहीं देखा जाता। जिस प्रकार किन्नरों के प्रति लोग भावना रखते हैं, इसी प्रकार राहु के प्रति रखते हैं। तो जो किन्नरों की माता है, बहुचरा माता है, जो वो है कौन सी है, सरस्वती माता। तो सरस्वती माता की पूजा राहु के उपाय में अच्छा लाभ देती है। देखिए, कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं कि राहु जिसे तारे उसे कौन मारे, पर एक बात और भी ध्यान रखनी चाहिए कि दोस्तों, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, एक ही बार चढ़ती है। तो लॉटरी होती है या केबीसी में करोड़पति बनने का मौका एक बार ही आता है, बार बार जीवन में नहीं आता। देखिए दोस्तों, राहु जीवन में प्रत्यक्ष हॉस्पिटल और दवाई का कारक है। और एक बात आप हमेशा ध्यान रखना कि कुंडली में अगर शनि की स्थिति ठीक है, शनि बली अवस्था में है, तो राहु के बुरे फल अधिकतर नहीं मिलते। शनि जितना पीड़ित होगा, जितना खराब होगा, राहु भी उतनी ही ज़्यादा तकलीफ देगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं उपाय की तरफ, जो आपको निश्चित तौर पर अच्छा परिणाम देंगे। देखिए, अगर आपके परिवार वालों को या रिश्तेदार को कभी वो बीमार पड़ जाएं, किसी प्रकार की दिक्कत हो जाए, उन्हें कोई पैसे की ज़रूरत पड़े, तो आप किसी को भेजने की बजाय स्वयं जाएं और आर्थिक रूप से उनकी मदद करें, या दवाई देनी है तो दवाई अपने हाथ से रोगी को दें। ये बहुत अद्भुत उपाय है। उपाय नंबर दो की तरफ चलते हैं। कभी आप रेलवे स्टेशन पर आप सफ़र करना हो तो अपने साथ कोई बाम ले जाएं, आयोडेक्स ले जाएं या विक्स की डिब्बी ज़रूर साथ लेकर जाएं।
और जब आपका सफ़र ख़त्म हो जाए, जब आपको वापस आना हो, तो अंत में जानबूझकर ऊपर वाले बर्थ के ऊपर या सीट के नीचे या कहीं भी आप वो बाम, विक्स या कोई भी आयोडेक्स आप लेकर जा रहे हैं तो उसे आप वहाँ पर छोड़ आएँ। मैं ये बात दोस्तों दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये चीज़ आपकी डस्टबिन में नहीं जाएगी। कोई ना कोई अटेंडेंट या कोई ना कोई व्यक्ति जिसे समस्या होगी वो उसे ज़रूर ले लेगा और जब वो उसे प्रयोग करेगा तो आपको निश्चित तौर पर अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तीसरा उपाय है कि आप चांदी के गिलास में शहद मिलाकर दूध पिएं। कितने? 43 दिन। 43 दिन पिएंगे आप तो आपको राहु की उग्रता से निश्चित तौर पर राहत मिलेगी। अब चलते हैं दोस्तों हम उपाय नंबर चार की तरफ। जैसा कि आप जानते हैं कि आप किसी व्यक्ति को सुधारने की कितनी भी कोशिश करें लेकिन बोलने से कोई सुधरता नहीं है। आप किसी जगह पर भी किसी झाड़ू वाली को, बाई को, सफाई करने वालों को देखें तो उनमें से 90% लोग तंबाकू खाते ही खाते हैं। इसका कारण बताता हूँ। कई बार जो डस्ट उड़ती है वो नाक मुंह में आ जाती है, पर तंबाकू की तीव्र तीखी स्मेल से वो डस्ट के जंतु बाहर निकलती श्वास की वजह से नाक और मुंह के अंदर प्रवेश नहीं करते। अतः आपके जो भी जानने वाले जमादार हों या साफ सफाई करने वाले लोग हों, आप प्यार से उन्हें एक आध बार एक दो पुड़िया दे दें। इसे जब भी वो इसका प्रयोग करेंगे तो आपको राहु की पीड़ा से शांति मिलेगी। एक अंतिम उपाय जो मेरा एक्सपेरिमेंट किया हुआ है राहु के बारे में, खाटू श्याम बाबा जी के दर्शन से राहु का प्रकोप शांत होता है और पानी में नित्य चुटकी भर चंदन सुगंधित पाउडर डालकर नहाएं, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। घर में आप चंदन की सुगंध वाली अगरबत्ती जलाएं और चंदन की महक अगर आप घर में रखें तो राहु की पीड़ा से आपको निश्चित तौर पर आराम मिलेगा। दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं हम केतु के बारे में। केतु क्या है? केतु एक असहाय अंधा पुरुष है जिसे कंधा या लाठी की जरूरत है, क्योंकि वो दिशाहीन है, डायरेक्शनलेस है। केतु में सोचने की क्षमता नहीं होती, वो तो क्या है, दिल से कहने पर काम करता है और धोखा भी खा जाता है। कुंडली में एक बात हमेशा ध्यान रखनी चाहिए, अगर कुंडली में मंगल बली होगा, मंगल अच्छी कंडीशन में होगा तो केतु के शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे, वरना केतु अशुभ परिणाम देगा। तो चलिए अब हम केतु के उपाय की तरफ चलते हैं कि अगर कुंडली में केतु आपको बुरे परिणाम दे रहा है तो क्या उपाय करने चाहिए। देखिए, वृद्धाश्रम में अपने जन्मदिन पर या किसी भी शुभ दिन पर अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार जितनी आपकी पॉकेट अलाउ करे आपको क्या देना है? चप्पल या लाठी वितरित करें। मतलब आप वृद्धाश्रम में चप्पल और लाठी देकर आएँ। यदि आर्थिक स्थिति ठीक है आपकी तो किसी अस्पताल या रेलवे स्टेशन में व्हील चेयर का दान करें और अपना नाम ना डालें। विशेष तौर पे ध्यान रखें, अपना नाम ना डालें और फलाने की ओर से सप्रेम भेंट और ऐसे करके इसे दान कर दें। मतलब आपका जो दान है वो गुप्त रहना चाहिए जब आप व्हील चेयर का दान करें। ये उपाय बहुत अद्भुत है, करके देखिए एक बार, करेंगे तो आपको लाभ खुद ब खुद नजर आ जाएगा। चलिए दूसरे उपाय की तरफ चलते हैं केतु के। वो क्या है? अपने भाई को समय समय पर आप क्या दे सकते हैं? गॉगल्स, टोपी गिफ्ट कर सकते हैं, इससे आपको लाभ देखने को मिलेगा। संभव हो तो किसी संस्था की मदद करें। सरकारी स्कूल में पढ़ रहे गरीब बच्चे जो अच्छी परसेंटेज लाने वाले हैं, उसमें से तीन लड़के और तीन लड़कियों को चश्मे के फ्रेम आप दान कर सकते हैं जो चश्मा लगाते हों। देखिए उपाय आसान भी है और कर भी सकते हैं, चश्मे कोई ज़्यादा महंगे नहीं आते। ऐसे जो प्रतिभाशाली छात्र हैं जिनकी नज़र कमज़ोर है, उन्हें आप चश्मे के फ्रेम दान कर सकते हैं या कंप्लीट जो चश्मा होता है उनका नंबर लेके वो भी उन्हें दान कर सकते हैं आप। देखिए अब केतु से संबंधित तीसरा उपाय मैं आपको समझा देता हूं। केतु मंगल का संबंध पहले आप समझ लें। जिस तरह से खिलाड़ी खेल के वापस आता है तो उसके कपड़े कैसे मटमैले हो जाते हैं, उसके खेल में उसकी मेहनत दिखती है। ठीक उसी तरह जब एक योद्धा जो कि मंगल का स्वरूप है, जब युद्ध समाप्ति के बाद अपने घर या अपने शिविर में वापस लौटता है तो उसके अंग में जख्म होता है और उनसे खून बहता है, जो किस चीज़ का प्रतीक होता है दोस्तों? शूरवीरता का, जो शूरवीरता का प्रतीक है। अतः अगर आपको केतु से संबंधित ज़्यादा ही समस्या आए तो आप समय-समय पर रक्तदान, रक्तदान ज़रूर करें। देखिए रक्तदान वैसे भी आप कर सकते हैं, इसके लिए किसी ज्योतिष की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं है। रक्तदान अगर आप करेंगे तो आपका केतु अच्छा होगा और अगर कुंडली में अच्छा है तो चिंता करने की बात नहीं है, रक्तदान करने से वो और बेहतर होगा और साथ में आपका मंगल भी अच्छा होगा और ठीक है, रक्तदान करना बहुत अच्छा है हमारे लिए समय-समय पर। अब चलते हैं केतु के चौथे उपाय की तरफ। आप क्या करें, किसी भी नज़दीकी अस्पताल में संपर्क करें। अपनी मृत्यु के बाद अपने नेत्रदान का संकल्प लें, जो भी वहाँ पे फॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो आप कर सकते हैं। तो अगर आप नेत्रदान करते हैं तो इससे भी आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि आपके चले जाने के बाद, देखिए सबको इस दुनिया से कभी ना कभी जाना ही है, तो जब भी आप इस दुनिया से जाएंगे आपके नेत्रों का लोग प्रयोग करेंगे और मरने के बाद भी आपकी आत्मा को कहीं ना कहीं बल ज़रूर प्राप्त होगा ही होगा।
अब चलते हैं हम पांचवें उपाय की तरफ केतु के। देखिए, जो नेत्रहीन भिखारी होते हैं, जो अंधे लोग हैं, उनको कभी दुत्कारे नहीं। आपके पास कुछ नहीं है तो उनको कभी गाली नहीं दें, उनको कभी मार पीट के भगाए नहीं, बल्कि क्या करना चाहिए आपको, उन्हें खाने की सामग्री आप दे सकते हैं। एक पाँच रुपये का कुछ नहीं तो पार्ले जी वाला जो बिस्कुट का पैकेट आता है वो दे सकते हैं। देखिए, आप कोशिश करें कि पैसों का दान ना करें, क्योंकि ऐसा पॉसिबल है कि आप पैसे दें तो व्यक्ति उस पैसे का दुरुपयोग करे, हो सकता है शराब पी ले और फिर अपनी फैमिली को परेशान करे या कोई भी अन्य इस प्रकार की चीज़ ले ले जिससे उसको खुद नुकसान हो और आपका दान व्यर्थ जाए। तो खाने पीने की चीज़ देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। तो दोस्तों, आज हमने बात करी राहु केतु से संबंधित कुछ सूक्ष्म जानकारियाँ और कुछ ऐसे उपाय जो आप आसानी से कर सकते हैं, जिसमें ज़्यादा पैसे भी नहीं लगेंगे और आपको फ़ायदा भी होगा। देखिए दोस्तों, इस उपाय में मैंने अपने पास कुछ गुप्त नहीं रखा, जितनी भी जानकारी थी मेरे पास वो सारी मैंने इस वीडियो में उपायों के माध्यम से डाल दी। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक शेयर कीजिए, ताकि राहु केतु से संबंधित अगर पीड़ा उनको सता रही है तो इन उपायों को करके वो इनका लाभ उठा सके। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।